नमस्कार दोस्तों, DD React के एक और रिएक्शन वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो आज एक वीडियो लेकर आया हूं, ये किसी ने मुझे भेजा है, पॉपकॉर्न्स चैनल का है और इसका टाइटल है why Pak YouTubers praising India, India will rule the world 2050। चलिए भाई देखते हैं इसमें कि क्या कहा जा रहा है।
सामने मेरा आपसे क्वेश्चन ये है कि हम जितने भी पाकिस्तानी यूट्यूबर्स हैं वो इंडिया की तारीफ करने में क्यों मजबूर हुए हैं?
क्योंकि इंडिया ये डिज़र्व करता है। काफ़ी सारी सिचुएशंस में अगर हम लोग देखें, सिस्टम्स में देखें, हम लोग किस चीज़ के बारे में आखिर बात कर सकते हैं। हम लोग मतलब सारे यूट्यूबर्स की हम बात नहीं कर सकते, उन यूट्यूबर्स की जो कि अवेयरनेस फैलाना चाहते हैं, जो लोग के अच्छा काम करना चाहते हैं, उन लोगों की हम लोग बात कर सकते हैं। वो लोग इंडिया की इसलिए तारीफ़ करने पर मजबूर है क्योंकि इंडिया ने इतनी मेजर चेंजेस जो है, इतनी मेजर कॉन्ट्रीब्यूशंस जो है तरक्की की तरफ, डेवलपमेंट की तरफ, ग्रोथ की तरफ की है, जिनकी तारीफ़ करना बहुत मेरे ख्याल में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ज़्यादा ज़रूरी और सिग्निफिकेंट है।
यार कौन करता तारीफ?
लेकिन मुझे लगता है आमना कि सिर्फ यही बात नहीं है। देखिए ये तो है ही कि हम ग्रो कर रहे हैं, हम अचीव कर रहे हैं, लेकिन बहुत पहले आपने ऑफ the camera नहीं कहूँगा, वो शायद वीडियो रह गया था जिसमें आपने बताया था कि भाई देखो आपको ना इंडिया के बारे में अच्छा अच्छा बोलना है क्योंकि जो सारे व्यूज़ आते हैं वो इंडिया से ही आते हैं, हमारे व्यूअर्स जो इंडिया के हैं। तो वो भी तो बात थी। चलिए आपको याद नहीं आ रहा होगा शायद, लेकिन मैं दर्शकों को एक बार फिर से सुनवा देता हूँ, सुनिए।
कंट्री को जो है वो सब लोग हमारे इंडिया के बारे में।
आपने पॉजिटिव इमेज कहना, ठीक है? हाँ, पॉजिटिव इमेज, हमारी ऑडियंस इंडियन है।
हमारे अच्छा, तो क्यों यार, अच्छा इंडिया के बारे में गलत नहीं बोलना।
हाँ, इसको मैं कट कर दूँगी। आपने ये कहना, हमारी ऑडियंस 100% इंडियन है।
ओके।
स्टार्ट दोबारा।
तो मुझे लगता है कि एक बहुत बड़ी वजह है कि क्यों भारत की तारीफ करें, इसकी बहुत बड़ी वजह है क्योंकि व्यूज़ इंडियंस होते हैं, व्यूज़ इंडिया के होते हैं। और अगर मैं इसमें गलत बोल रहा हूं तो मैं सारे यूट्यूबर्स जो पाकिस्तान के पब्लिक रिएक्शन चैनल हैं, जो बाकी जो भी हैं, व्हाटएवर जो भी काम कर रहे हैं, जो इंडिया और पाकिस्तान के कंटेंट पे काम कर रहे हैं, इंडिया पाकिस्तान भी नहीं कहूंगा, जो बेसिकली इंडिया के कंटेंट पे काम कर रहे हैं, वो मुझे अपने वो जो एनालिटिक्स आता है ना उसमें दिखा दें कि कितने परसेंट लोग कहाँ के देख रहे हैं, सबसे ज़्यादा जो व्यूअरशिप है वो कहाँ से है, वो आ जाती है। वो लाइफ टाइम दिखा दो, पिछले महीने का दिखा दो, पिछले एक साल का दिखा दो, वो डेटा दिखा दीजिए तो हम भी मान जाएंगे भाई।
करता तारीफ? आप मुझे बताएं कौन करता? अगर उनकी 5th number पे इकॉनमी है तो ये हमने तारीफ़ की है, हमने जाकर उनकी 5th number पर लेके आए इकॉनमी। आप मुझे बताएं अगर उनके आप देखें जीडीपी का रेट हमारी जीडीपी का रेट तो हमने बढ़ाया है। अगर उनका वर्ल्ड नंबर पर भाईजान अगर क्रिकेट स्टेडियम है तो वो हमने क्रिएट किया, मैं कोई मिस्त्री का वजह थोड़ी हूँ, मैंने तो नहीं किया। अगर उनका है तो फैक्ट है भाई है। अगर आपके ये लाखों गाड़ियों में से कोई मैन्युफैक्चरिंग नहीं और उनके हज़ारों ब्रांड है तो है भाई, ये उनकी तारीफ़ कैसे है? ये कोई तारीफ वो पहले ही कर रहे हैं। अगर हम नहीं तारीफ़ करेंगे तो क्या वो बनाना छोड़ देंगे? बनाएंगे ना।
First of all इंडिया की तारीफ़ करना, किसी भी चीज़ की तारीफ़, अच्छी चीज़ की तारीफ़ करना कोई बुरी बात नहीं है। और इंडिया हम सब ने, दुनिया जानती है, सिर्फ हम भी नहीं, दुनिया की थोड़ी बड़ी पाँचवीं इकॉनमी बन चुका है और ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में जापानीज़ को कम्पीट किया है। और साथ ही हम अभी देखते हैं कि जो अभी G20 की जो मीटिंग्स हैं उसको होल्ड कर रहा है। और उसके अलावा भी कई फैक्टर्स ऐसे हैं जिसकी वजह से हम उनके एक्सपोर्ट्स बहुत ज़्यादा हैं। तो जो चीज़ें हमें स्टैटिस्टिकली पता हैं कि जो जिनके अंदर हमें फैक्ट्स एंड फिगर पता है, वो सारी दुनिया को पता है, सिर्फ हमें भी नहीं। तो उनकी बिना पर सारी दुनिया उनकी तारीफ़ करे, अगर हम कर रहे हैं तो फिर उसमें कुछ बुरी चीज़ नहीं है।
सर, मुझे दूसरों का तो नहीं पता, लेकिन मेरा रिएक्शन होता है गाड़ियों से रिलेटेड। तो गाड़ी का रिएक्शन करने का मकसद ये है कि पाकिस्तान की कोई आज तक एक गाड़ी बता दें जो हम लोग लोकल मैन्युफैक्चर कर रहे हों और या हमारी बहुत अच्छे लेवल पे गाड़ी हो जो हम एक्सपोर्ट कर रहे हों। और अगर हम बात करें हमारा नेबर कंट्री, वो दुनिया में छाया हुआ है, दूसरे नंबर पे आ गया व्हीकल्स को प्रोड्यूस करने वाला, वो चाइना को बीट कर गया यार। वो जापान की बात कर रहे थे, वो चाइना को बीट कर गया।
अच्छा।
तो आप देखें कि आप अपने, हम कंपैरिजन ना करें, हम अपने मुल्क के साथ, हम अपने मुल्क के लोगों को इतना तो बता सके भाई इंडिया कहाँ स्टैंड कर रहा है, आप कहाँ स्टैंड कर रहे हैं। बता रहे हैं उनको कि यार हम लोग बहुत पीछे रह गए हैं।
अच्छा, हम तो बेसिक ये चीज़ें अवाम को दिखा रहे हैं कि यार ये देखो इंडिया इतना तरक्की कर चुका है 1947 से, तो हम कहाँ पे हैं इस टाइम। अगर देखें हम पाकिस्तान के अंदर के उनका जो एक मोदी है वो अपनी अवाम के साथ इस टाइम बहुत लॉयल है, और वो पहले जब स्टार्ट में आया तब उसने मुसलमानों को काफ़ी तशद्दुद किया, मारा उनको, मगर अब वो ये काम छोड़ दिए,
कब मारा भाई साहब? देखो दाएं बाएं कुछ भी आके ऐसे मत बोला करो। आप इसका सबूत दो कि कब मारा, कौन सी कोर्ट ने मोदी को दोषी साबित किया है, कहां पर यह पाया गया है कि मोदी ने मुसलमानों को मारा है या मुसलमानों पर जुल्म किया है। ऐसे ही हवा में मैं कहता हूं कि आपने हिंदुओं को मारा है, अब मैं ये फैलाना शुरू कर दूं तो क्या आप दोषी हो जाओगे कि जी हां आपने मारा है, या मुझे सबूत पेश करने पड़ेंगे, मुझे कहीं साबित करना पड़ेगा कि जी आपने मारा है, या एक सिर्फ नैरेटिव बिल्ड कर देना है? कहां है मैं बताओ ना भाई। ऐसे मत बोला करिए आप लोग आके ऐसे ही। फिर जब सवाल पूछे जाते हैं तो आप लोग बगले झांकने लगते हैं।
वो भी काम छोड़ दिए। अच्छा, उस बंदे को अपने मुल्क पे जो है ना, अपने मुल्क पे काम कर रहा है। अच्छा, हम तारीफ़ की बात करें, देखिए यहाँ पे मैं आपको बताऊँ, अगर आप यूट्यूब पे वीडियो बना रहे हैं, मैं श्योर बात यहाँ पे हमें ना मोटिवेट नहीं करते, हमें रिस्पेक्ट नहीं देते हम यूट्यूबरों को। यहाँ पे मैं बताता हूँ, जो मैं यहाँ पे अगर आप पाकिस्तान कोई वीडियो बनाएंगे ना, आपको रिस्पेक्ट नहीं दी जाएगी, टांगे खींचेंगे आपकी। इंडियन को मैं दिल से रिस्पेक्ट देता हूँ कि वो अगर आप कोई भी यूट्यूबर छोटा भी हो उसको भी रिस्पेक्ट, उसको मोटिवेट करते
यार देखो, आप कहते हो ना तारीफ वाली बात, FIR हमारे घर में भेज दी जाती है कि आप जो इंडिया की तारीफ करो इधर, तो ये हमारे से क्या मोटिवेट होंगे, इन्होंने क्या सीखना है? हम डेवलपमेंट कंट्री से नहीं सीखते, सीखना चाहिए। अगर वो डेवलप कर गया तो इसमें हमारा क्या कसूर है बताओ।
हैं। देख, हम लिबर्टी में कंटेंट कर रहे थे, हम लोगों को बता रहे थे कि ये अचीवमेंट हुई है, इंडिया ये कर रहा है, इंडिया हमें वो पता नहीं लोगों ने ये कहा इंडियन कंटेंट करते हैं, इसलिए वहाँ से भी हमें निकाल दिया।
लाइक इंडिया में जो गाड़ियाँ बन रही हैं पाकिस्तान में बन रही हैं, क्या हमें इंडिया से गाड़ी इंपोर्ट करनी चाहिए, हमें फ़ायदा होगा?
और सर why not, क्यों नहीं? अब देखिए वो पूरी दुनिया में गाड़ियाँ सेल कर रहा है। अब मैं इस टाइम अगर एग्जांपल दे दूँ श्रीलंका में और उसके नियर अबाउट जितने ममालिक हैं वो सभी में दे रहा है। सिर्फ एक हम नेबर कंट्री ऐसे हैं जो अपनी ट्रेड उनके साथ बंद करके बैठे हुए हैं, जो कि एक अफसोसनाक बात है। देखिए आपको खाने पीने की अशिया में इस टाइम कितनी शॉर्टेज है, कम से कम आपको शॉर्टेज ना होती, आपको वीट की शॉर्टेज ना होती, आप अब मैन्युफैक्चरिंग की तरफ नहीं उनको चीज़ों को नहीं ला रहे, आप इंपोर्ट नहीं कर सकते बड़ी महंगी गाड़ियाँ, आप कम से कम अपने नेबर कंट्री से ही कम से कम बॉर्डर के ज़रिए ही ले आते।
चलिए भाई, वीडियो ख़त्म हो गया और इसमें लिखा है कि नो मोर इंडियन कंटेंट। तो मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान के यूट्यूबर्स बिना इंडिया का नाम लिए सर्वाइव भी कर पाएंगे, कर ही नहीं सकते। लोग मेरे ऊपर आरोप लगाते हैं कि जी इनका घर तो पाकिस्तान के उससे चलता है, ये पाकिस्तानी वीडियोस बनाते हैं। अरे मैं तो कहता हूं भाई, मैं तो ताल ठोक के कहता हूं कि जी मैंने खोला ही चैनल पाकिस्तान के लिए, आप इंडिया से जुड़े कंटेंट बनाना बंद कर दो, मैं रिएक्शन देना बंद कर दूंगा, मैं कुछ दूसरा रिएक्शन देने शुरू कर दूंगा। आप बंद कर दो इंडिया से कंटेंट बनाना, इंडिया की खबरें पर कंटेंट बनाना, इंडिया की खबरों पर एक्शन लेना। चलो ये तो हो गई अलग बात। दूसरे मुद्दे पे आते हैं कि भाई क्या इंडिया की तारीफ करना, अगर पाकिस्तान के यूट्यूबर्स ऐसा कर रहे हैं, वो बात बिल्कुल भाई लोगों ने ठीक कही है कि भाई तारीफ करना, वो तारीफ नहीं कर रहे हैं, वो खबर बता रहे हैं, वो सच्चाई बता रहे हैं, वो पाकिस्तान के लोगों को इन्फॉर्म कर रहे हैं कि जी आज इंडिया यहां पहुंच गया है, आज इंडिया ने ये अचीवमेंट कर ली है, आज इंडिया ने एक साथ 36 सैटेलाइट भेज दिए उनके इसरो ने। ये बताना इसलिए भी जरूरी है कि वो आपको चिढ़ा नहीं रहे हैं, वो आप में कमी नहीं निकाल रहे हैं कि पाकिस्तान में कमी है, या पाकिस्तान की बुराई नहीं कर रहे हैं कि जी पाकिस्तान की बुराई हो रही है। वो इसलिए बता रहे हैं कि आप इन्फॉर्म रहें, और इन्फॉर्म रहने का मतलब यह होता है कि सामने आपके जो हुक्मरान हैं उनसे सवाल पूछें कि भाई हमारे यहां गाड़ियां मैन्युफैक्चर क्यों नहीं होती, अगर गाड़ियां मैन्युफैक्चर होंगी तो हमारे हजारों युवाओं को रोजगार मिलेगा, क्यों नहीं की जाती गाड़ियां मैन्युफैक्चर, हमारा जो सुपार्को है वो रॉकेट क्यों नहीं भेजता है, अगर वो रॉकेट भेजेगा तो भाई हमारे यहाँ के जो स्टूडेंट्स हैं, साइंस पढ़ रहे हैं, वो बेचारे मोटिवेट होंगे, वो कुछ नया करेंगे और पाकिस्तान का भला करेंगे। वो इन्फॉर्म्ड होंगे तो सवाल पूछेंगे भाई हमारी इकोनॉमी कहां जा रही है, हमें क्यों लोन लेना पड़ रहा है, हम क्यों नहीं कर रहे हैं। तो इसको बुराई करना नहीं कहते। और मैं जितने भी लोगों ने यहाँ पे बातें की हैं बिल्कुल उनसे सहमत हूं कि इसको बुराई करना नहीं कहते या आप अपने दुश्मन की तारीफ करना नहीं कहते, उसको कहते हैं कि ये तो सच्चाई है, ये तो फैक्ट है। मैंने पहले भी कहा है कि जो लोग इंडियन कंटेंट पे काम करते हैं पाकिस्तान के लोग, मेरे सब कई लोग सवाल पूछते थे कि जी ये इंडिया इंडिया करते रहते हैं, इनसे हमारा नुकसान है। ये कोई नुकसान नहीं है भाई, वो इंडिया की अच्छाई ही तो बता रहे हैं, इंडिया की अचीवमेंट्स ही तो बता रहे हैं, वो कोई फेक न्यूज़ तो नहीं दे रहे।
अगर वो सही बात है, अगर वो कहते हैं कि इंडिया 5th largest economy बन गई है और आने वाले टाइम पे वो 3rd largest economy बन जाएगी, तो उसमें कोई फेक न्यूज़ नहीं है ना। अगर वो कह रहे हैं कि हमने ऑटोमोबाइल सेक्टर में जापान को पीछे छोड़ दिया है, तो इसमें कोई फेक न्यूज़ नहीं है ना। ये तो इंडिया का एक अच्छा अच्छा इमेज जा रहा है और यही काम तो हमें करना है कि पाकिस्तानियों के जहन में भी घुस जाए कि देखो इंडिया कहां पहुंच गया है, तब तो उनको असलियत पता चलेगी कि इंडियंस के पास इतना टाइम नहीं है कि वो आपके खिलाफ साजिश करेंगे, वो आपके खिलाफ ये करेंगे, आपके यहाँ नाली जाम होगी तो उसके पीछे भी राह की साजिश है। इतना टाइम नहीं है हमारे पास यार। हमारे पास करने के लिए अपने लिए बहुत ज्यादा टाइम चाहिए, हमें अपने लिए टाइम नहीं मिल रहा है। तो देखिए, और उससे भी बड़ी बात कि जो भी कुछ डॉलर्स जो लेके आ रहे हैं यूट्यूबर्स, उनको भी आप कह रहे हो कि जी इनको भी बैन लगाओ। और मुझे और भी कई चीज़ें पता चली हैं, वो मैं उस पर Defence Detective पे वीडियो बना रहा हूँ कि ये जो फर्स्ट टाइम विजिट इंडिया और ये उसके पीछे जो एक खेल हुआ है ना, वो भी वीडियो बना रहा हूँ मैं। अब देखता हूँ उसमें कहाँ तक चीज़ें मिल पाती हैं मुझे, लेकिन वीडियो जल्दी आएगा वो, तो जल्दी हाजिर होता हूँ एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।